चीज़ों की वजह से प्रोटेस्ट हो सकता है। लोग जहाँ भी आहत होंगे वो प्रदर्शन करेंगे। आज ही आप देख लीजिए ये AGNIVEER वाली जो स्कीम आई है मिलिट्री रिक्रूटमेंट की, तो जो बच्चे एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे उन्होंने पूरे में प्रदर्शन किया। तो अब ये आप कहिएगा क्या कि ये कोचिंग सेंटर में ये बच्चे रहते हैं इसलिए प्रदर्शन हो रहा है? किस वजह से लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, किस वजह से, किस चीज़ से वो आहत हैं, आपको वो देखना होगा। ये बार बार जुमे की नमाज की जो बात की जा रही है इसका कोई मतलब नहीं है।
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं Janhit Awaz. इस वक्त मैं मौजूद हूँ CONSITIUTION क्लब और हमारे साथ हैं, पहले मैं ये बता दूँ कि ये जो प्रेस क्लब, ये प्रेस वार्ता जो रखी गई थी, जो आफरीन है, AAFRIN FATIMA, उसका घर ढा दिया गया था बेवजह, और जावेद जो उनके पिता हैं उनको जो है मिडनाइट जो है अरेस्ट कर लिया गया, उसी के चलते यहाँ प्रेस वार्ता रखी गई थी। तो उसी पर हमारे साथ अभी जो हैं, उन पर सबसे पहले सर अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम फवास शाहीन है, मैं एडवोकेट हूँ।
सर, जो कुछ अभी आफरीन को लेकर चल रहा है, लगातार प्रोटेस्ट हो रहे हैं, प्रोटेस्टर को अरेस्ट कर लिया जा रहा है, तो कभी जुम्मे की नमाज़ होती है तो जुम्मे की नमाज़ पर इस तरीके से पत्थरबाजियाँ होने लग जाती है, तो पत्थरबाज बता दिया जाता है मुस्लिमों को, लगातार इस तरीके से हो रहा है, क्या कुछ है ये सब?
देखिए, ये तो हमको लगता है ये जुमे की नमाज और प्रोटेस्ट को जो बार बार जोड़ा जा रहा है ये एक बहुत भद्दा मजाक है, क्योंकि हिंदुस्तान में हज़ारों मस्जिदें हैं, लाखों मस्जिदें हैं, बल्कि वहाँ लोग हर हफ्ते जुमे की नमाज़ पढ़ते हैं, हर साल ईद में बीस करोड़ मुसलमान नमाज़ पढ़ने जाते हैं और एक घंटे में वापस आ जाते हैं। तो ये जुमे की नमाज़ और ईद हमारी नमाज़ों का प्रदर्शन से कोई लेना देना नहीं है। ये मतलब हर तरह के चीज़ों की वजह से प्रोटेस्ट हो सकता है। लोग जहाँ भी आहत होंगे वो प्रदर्शन करेंगे। आज ही आप देख लीजिए ये AGNIVEER वाली जो स्कीम आई है मिलिट्री रिक्रूटमेंट की, तो जो बच्चे एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे उन्होंने पूरे में प्रदर्शन किया। तो अब ये आप कहिएगा क्या कि ये कोचिंग सेंटर में ये बच्चे रहते हैं इसलिए प्रदर्शन हो रहा है, अब कोचिंग सेंटर्स को बंद किया जाए या कोचिंग सेंटर्स पर सर्वेलेंस किया जाए, इसकी तो कोई बुनियाद नहीं हुई ना। आप ये देखिए कि क्या प्रोटेस्ट कर, किस वजह से लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, किस वजह, किस चीज़ से वो आहत हैं, आपको वो देखना होगा। ये बार बार जुमे की नमाज की जो बात की जा रही है इसका कोई मतलब नहीं है।
लगातार जो है मतलब जितनी भी मीडिया है, गोदी मीडिया की अगर हम बात करें तो वो तो यही दिखा रहा है कि मुस्लिम इस तरीके से ही करते हैं। जुम्मे की नमाज़ से जो है लोगों को पहले तो पहले तो जो नमाज़ होती है शाम में अजान वगैरह होती है उससे परेशानी हो रही थी, लगातार हनुमान चालीसा का जाप हो रहा था, फिर NUPUR SHARMA आती हैं प्रोफेट मोहम्मद साहब पर इस तरीके की टिप्पणी करती हैं, फिर उन पर जो है एफ आई आर नहीं होती है। तो किस तरीके से देखते हैं ये सब चीज़ों को आप?
देखिए, ये तो मुस्तकिल एक माहौल माहौल ख़राब करने के लिए और एक सेक्शन को प्रोवोक करने के लिए ये चीज़ें की जा रही हैं और वो माहौल ख़राब करने में ये बहुत हद तक कामयाब भी हो रहे हैं। अफसोस की बात ये है। तो हम लोग तो इसको इसी तरह देखते हैं कि आप अगर इसको मुस्लिम क्या कर रहे हैं और हिंदू क्या कर रहे हैं ये बना के देखिएगा तो हमेशा ऐसा ही मसला रहेगा। ये बहुत सिंपल सा मामला है कि अगर लोग आहत हैं, आपने कोई अगर ऐसी कोई चीज़ हुई है जिसकी वजह से लोग सड़क पे आएंगे तो वो सड़क पे आएंगे। तो आप उस उन जब मुसलमान सड़क पे आए तो आप उनको मुस्लिम प्रोटेस्टर बताकर उनको आप अलग कर दें समाज के मेन स्ट्रीम से, तो जाहिर है फिर ये आपका यही रवैया रहेगा कि आप उनको, उनकी हर चीज़ को शक की निगाह से देखेंगे। आप देखिए, ये हम लोग भी इसी समाज का हिस्सा हैं और जैसे कि हर हिंदुस्तानी को अधिकार है कि वो जब उसे कोई चीज़ गलत लगे तो वो आकर उसका इजहार करे, वैसे ही हमको भी अधिकार है उसी और हम ये ये प्रदर्शन क्यों होते हैं, आप सबसे बड़ी वजह देखिए। प्रदर्शन इसलिए होता है कि आज भी मुसलमानों को बहुत भरोसा है मुल्क के पॉलिटिकल सिस्टम में, मुल्क के जुडिशल सिस्टम पे मुसलमानों को भरोसा है कि वो अगर प्रोटेस्ट करेंगे तो उसके जवाब में जो गलत चीज़ हुई है वो सही हो जाएगी, जो नाइंसाफ़ी हुई है उसमें इंसाफ होगा। लोग इसीलिए प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन बार बार उनके प्रोटेस्ट ही को क्राइम की तरह दिखाया जाएगा तो अगला क्या कदम होगा उसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता।
लेकिन लोगों का कहना तो ये भी है, जब जुम्मे की नमाज़ हुई उसके बाद आप लोग जब निकलते हैं पत्थरबाजी हो जाती है, लगातार इसी तरीके से आप लोग करते आए हैं, ऐसा बताया जा रहा है। और फिर जो है चस्पा भी कर दिए जाते हैं, फ़ोटो दिखा दिए जाते हैं, लगा दिए जाते हैं। इसी तरीके से रांची में हुआ, इसी तरीके से आगरा में हुआ, लगातार जो है आप ही लोग जो है सामने आ रहे हैं।
मैंने आपसे कहा पहले भी कि हिंदुस्तान में लाखों मस्जिदें हैं, उसमें कुछ जगहों पे जहाँ पे आ, कोई ऑर्गेनाइज प्रोटेस्ट भी नहीं था, कुछ जगहों पे लोग निकले जुमे की नमाज के बाद उन्होंने प्रोटेस्ट कर दिया। उसका उसको बार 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 ऐसे दिखाना कि उसका जुमे की नमाज से कोई लेने देना है उन्होंने प्रोटेस्ट का, ये बहुत, ये मतलब सिर्फ फिर से उसी माहौल को ख़राब करने की सिर्फ एक कोशिश है और हम पूरी तरह से इसको रिजेक्ट कर रहे हैं।
तरीके से हिंदुओं की भावनाएं आहत हो रही थी, उसी तरीके से मुस्लिमों की जो है भावनाएं आहत हुई, उन्होंने भी जवाब में यही सब किया। तो फिर अब तो यही कहा जा रहा है कि मतलब आप लोग भी जो है वही सब कर रहे हैं, क्या आप लोगों को न्यायालयों पर भरोसा नहीं था?
देखिए नहीं, ये ये तो कहीं पे भी नहीं
जो लोग देखना चाहते थे वही आप लोगों ने किया, क्या न्यायालयों पर भरोसा नहीं था?
नहीं, ये तो कहीं पे भी नहीं हुआ कि मुसलमानों ने कोई इस्लाम के नाम पे धर्म संसद की और लोगों का कत्लेआम करने की कॉल दी। जहाँ पर भी मुसल वायलेंस हुआ और जो प्रोटेस्ट मुसलमानों के नाम में हुआ और वायलेंस हुआ, तो मुसलमानों की सारी जमातों ने आके कंडेम किया कि वायलेंस नहीं होना चाहिए। लेकिन इतने सारे धर्म संसद हुए, हम तो आज तक मुंतज़िर हैं कि हिंदुओं के जो बड़े धर्म गुरु हैं वो आकर ये कहें कि ये जो है हिंदू धर्म के नाम पर कत्लेआम की कॉल नहीं, हम इसका समर्थन नहीं करना चाहते। ये जो धर्म संसद हो रहे हैं वो हिंदू धर्म के नाम पे नहीं हो रहे। हम तो इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ हिंदुओं के जो धर्म गुरु हैं, जो हिंदू समाज है, वो आकर के इस बात को कहे। मुसलमानों, आप देखिए कि जब भी कोई प्रोटेस्ट हुआ जिससे कि मुसलमानों का नाम जुड़ा था और उसमें अगर कोई वायलेंस हुआ या किसी तब मुसलमानों में किसी तबके की तरफ से वायलेंस की बात आई, तो देवबंद हो या जमात इस्लामी हो या शिया हजरात हो, सारे तबके के, सारे फ़िरक़े के मुस्लिम धर्मगुरुओं ने हमेशा उसको कंडेम किया और कहा कि ये हमारे टीचिंग्स, ये हमारा तरीका नहीं है।
जिस तरीके से मुस्लिम्स में जो पद अधिकारी हैं, जितने भी पद पर हैं, क्या कुछ योजनाएं रहेंगी आप लोगों की जैसा अभी देश में चल रहा है उसको लेकर?
आप वो पदाधिकारियों से पूछिए, हम तो आ, कोई मुस्लिम्स की अलग से योजना की बात नहीं कर रहे, हम तो इस देश के नागरिक हैं। हमको जो चीज़ गलत लगेगी, हम जैसे कि हर नागरिक को अधिकार है, हम उसी अधिकार से हम उसके खिलाफ बोलेंगे भी, और ज़रूरत पड़ेगी तो कोर्ट भी जाएंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो जो जो भी कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका देश के हर नागरिक को अवेलेबल है वही हम भी अपनाएंगे। बाकी आप जो पदाधिकारियों की बात कर रही हैं, आप उनसे जाके पूछिए।
लेकिन न्यायालयों के चलते तो उस तरीके से जो है ठूसा जा रहा है, अब मुस्लिमों को लगातार भर दिया जा रहा है, क्या टारगेटिंग है ऐसा बोला भी जा रहा है, किल्ड भी किया जा रहा है, तो मतलब लगातार जो ये सब हो रहा है उसके लिए मैं पूछ रही हूँ क्या कुछ रहेगा? जैसे आज प्रेस वार्ता रखी है, क्या ऐसे ही कुछ आगे भी रहेंगे आप लोगों के प्रोग्राम?
इस तरह की और चीज़ें होती रहेंगी। ये
प्रोग्राम ही करते रहेंगे या वाकई में ज़मीनी स्तर पर भी कुछ ऐसा रहेगा?
ये जितने लोग यहाँ मौजूद थे ये सब ज़मीनी स्तर पे काम करने वाले ही लोग हैं। प्रोग्राम तो आप लोग कभी-कभी आते हैं, तो आप कभी आइए और देखिए ज़मीनी स्तर पे क्या-क्या काम हो रहे हैं।
शुक्रिया। अभी हमारे साथ थे एडवोकेट साहब, तो उन्होंने भी बताया किस तरीके से मुस्लिमों को लगातार टारगेट किया जा रहा है, मुस्लिमों के जो है घर बुलडोज़ किए जा रहे हैं, लगातार उन्हीं को जो है टारगेट करते हुए भर दिया जा रहा है, जेलों में भर दिया जा रहा है। लगातार ये जो टारगेटिंग सिस्टम है उसके खिलाफ कैसे लड़ेंगे, कैसे उसकी योजनाएं रहेंगी, किस तरीके से ज़मीनी स्तर पर ये लोग आएंगे, उसी सबसे हमने बात की एडवोकेट साहब से। अब आगे भी इसी तरीके से जो है हम दिखाते रहेंगे, जो इस पर अगर कोई वार्ता होगी, प्रेस वार्ता रखी जाएगी तो आपको लोगों को हम दिखाते रहेंगे। इसी के चलते आप देखते रहिए Janhit Awaz. मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा, CONSITITUION क्लब।